हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बताऊंगी विंटर का सीज़न आ चुका है और जिसमें बच्चे ज़्यादा बीमार पड़ते हैं, अगर उनका ध्यान ना रखा जाए तो। तो बच्चों को खांसी, जुकाम, छाती में दर्द और घर घर का आवाज़ आता है छाती में, तो ये सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है ठंड के मौसम में बच्चों के लिए। तो मैं आज बताऊंगी कि बच्चों के गले में खराश होता है या खांसी होता है, जुकाम होता है, घर घर की आवाज़ आता है या छाती में दर्द होता है, तो उसके लिए मैं homemade remedy और घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ, जो आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा, बहुत ही अच्छे से आप आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। तो जो भी मैं नुस्खा अपने घर में अपनाती हूँ, मैं वही बताती हूँ जो आपके लिए बिल्कुल हेल्पफुल हो और हेल्दी हो। तो मैं कहाँ सुना घरेलू नुस्खा नहीं बताती, मैं अपने घर में जो यूज़ करती हूँ नुस्खा वही बताती हूँ। तो मैंने सोचा कि आपके साथ ये शेयर किया जाए, क्योंकि सर्दी का मौसम आ गया, इस वजह से बच्चे ज़्यादा बीमार पड़ते हैं अगर ना ध्यान दिया जाए तो। तो जुकाम होता है ज़्यादा और नाक बहने लगता है बच्चों का और घर घर की आवाज़ आती है, खांसी ज़्यादा हो जाता है, रात में बच्चे सो नहीं पाते हैं। तो इस वजह से मैं बताऊंगी कि आपको घरेलू नुस्खा क्या अपनाना चाहिए जिससे बच्चे को आराम मिले और बच्चे के गले में जो भी खराश है या छाती में दर्द है तो उससे आपको आराम मिलेगा। तो जो छोटे बच्चे होते हैं, जो newborn baby होते हैं ना, तो उनको तो बहुत ही तकलीफ़ होता है, लेकिन वो बता नहीं पाते हैं। कई बार बच्चे जन्म लेते हैं और उसी टाइम गले में खराश होना शुरू हो जाता है, गले में घर घर की आवाज़ आने लगती है। और तो ऐसे बच्चे, छोटे बच्चों को तो हम कुछ भी पिला भी नहीं सकते हैं, जो डॉक्टर बताते हैं वही हम करते हैं। तो बड़े बच्चे होते हैं, चार या पाँच साल के बच्चे होते हैं, तो उनको तो हम बता देते हैं, तो हम कर भी सकते हैं या दवाई दे सकते हैं या हम घर में नुस्खा जो भी है कर सकते हैं। तो चलिए मैं आज मैं बता देती हूँ कि इसके लिए क्या करना चाहिए। तो ajwain होता है ना, ajwain छोटे बच्चों के लिए होता है, तो ajwain बच्चों के सर पे रखना चाहिए सरसों तेल में मिला के, जिससे बच्चे को गर्माहट मिले सर्दी के मौसम में। तो इससे जुकाम खांसी छोटे बच्चों का नहीं होता है। और घी होता है ना, घी को क्या करना है, घी को थोड़ा सा गर्म कर लेना है, इसको पिघला कर और बच्चे को जो छाती है, छाती में लगाना है और पीठ में लगाना है। थोड़ी देर छाती में पूरे घी से मसाज करिए, अच्छे से पूरे शरीर में मसाज कर सकते हैं, लेकिन जहाँ ज़्यादा छाती में मसाज करें और पीठ में मसाज करें, जो बच्चे की घरघराहट है वो ठीक हो जाता है। और थोड़ा सा गले में मसाज करें घी से, ताकि जो बच्चे जो घरघराहट है और खांसी है, जुकाम है, तो ठीक हो जाता है।
और जो अजवाइन होता है, ajwain ajwain का जो पानी है, उसको अजवाइन को उबाल लीजिए और उस उस पानी को पिलाना चाहिए। जो चार है या पाँच साल के जो बच्चे हैं, उसको अजवाइन के थोड़ा पानी पिलाइए। और जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जो छोटे बच्चे हैं, जो छः महीने तक सिर्फ माँ, जो छः महीने तक छोटे बच्चे कुछ खाते पीते नहीं हैं, उनके लिए है ना कि जो अजवाइन है उसको थोड़ा सा सरसों तेल में मिला के आप माथे पर रख सकते हैं, तो उससे भी गर्माहट बच्चे को मिलता है, तो खांसी जुकाम ठीक हो जाता है। और ज़्यादा हो सके तो आप सरसों का तेल भी लगा सकते हैं बच्चे को, जिससे गर्माहट मिलता है, तो खांसी जुकाम नहीं होता है। और जो घी है, घी घी का बहुत ही बड़ा फ़ायदा है कि आप इसको थोड़ा सा गर्म करके पिघला लीजिए, और देसी घी घर का बनाया हुआ घी अगर हो तो और भी फ़ायदा करता है, लेकिन ज़्यादा हो सके तो आप घर के बनाए हुए घी का ही यूज़ करें। तो इसमें थोड़ा सा एक चम्मच ले लीजिए और चम्मच में थोड़ा सा पिघला लीजिए या कटोरी में पिघला के रख लीजिए, और थोड़ा थोड़ा उसको थोड़ा सा गर्म करके और हल्का हल्का हाथों से बेबी को मसाज करें, बेबी की छाती में मसाज करें, पीठ में मसाज करें, जिससे गर्माहट मिलेगा और बच्चे को जो खांसी जुकाम है जो भी है ठीक हो जाएगा। और जो गले है, गले में खराश होता है, घर घर की आवाज़ आता है, तो गले में भी थोड़ा सा लगाएं, हल्के हल्के हाथों से लगाएं, और ज़्यादा गर्म घी नहीं लगाना है, थोड़ा सा ठंडा हो जाए हल्का तभी लगाना है, नहीं तो ज़्यादा गर्म गर्म लगाने से भी दिक्कत होता है बच्चे को, इस वजह से। तो ये घर घरेलू नुस्खा आप ज़रूर अपनाएं, तो बच्चे ठंड के मौसम में बिल्कुल हेल्दी रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। और खांसी जुकाम से बच्चों को बचा के रखें, ज़्यादा से ज़्यादा आप गरम गरम चीज़ों का सेवन करें, जिससे बच्चे को जुकाम ना हो, बच्चे को ज़्यादा पानी में ना निकलने दें और स्वेटर और जैकेट पहना के रखें। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, और न्यू हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.